थाना फतेहपुर सीकरी के चैमा शाहपुर में भतीजे ने चाचा को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया था। पुलिस ने इस मामले में जहाँ भतीजे को गिरफ्तार किया है, वहीं दो अन्य भी गिरफ्तार कर जेल भेज दिए हैं।
27 अक्टूबर को थाना फतेहपुर सीकरी के चैमा शाहपुर में विक्रम नाम के व्यक्ति की हत्या कर दी गई थी। गोली मारकर हत्या को अंजाम दिया गया था। गोली विक्रम के भतीजे शिव ने मारी थी, सीधी गोली मारी थी। थाना फतेहपुर सीकरी पुलिस ने विक्रम को सीधी गोली मारने वाले शिव को गिरफ्तार किया है, सोनू को गिरफ्तार किया है, वहीं शिव के दादा पदम सिंह को गिरफ्तार किया है। सीओ अछनेरा राजीव सिरोही का कहना है, गिरफ्तार तीनों लोगों को जेल भेज दिया गया है, आगे की कार्रवाई की जा रही है।
पुलिस द्वारा तीन अभियुक्त गिरफ्तार किए गए हैं, शिव कुमार, पदम सिंह और सोनू। और तीनों को गिरफ्तार करके जेल भेजा गया है। तीनों ही इस हत्याकांड में संलिप्त है और तीनों को गिरफ्तार कर जेल रवाना किया जा चुका है। बाकी जो मुलजिम उनकी गिरफ्तारी के लिए तीन टीमें बनी हुई हैं, जो कि लगातार उनकी तलाश में लगी हुई हैं। शेष अभियुक्तों को भी शीघ्र गिरफ्तारी कर जेल भेजा जाएगा।
विक्रम के पिता और शिव के दादा पदम सिंह सगे भाई हैं। मामूली बात को लेकर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। हत्या करने के बाद शव को लाठी डंडे से पीटा भी गया था। काफी देर तक गांव के लोगों और परिवार के लोगों को शव उठाने नहीं दिया गया था, ऐसा परिवार के लोगों का आरोप है। परिवार के लोगों का कहना है पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को उठाकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा था। थाना फतेहपुर सीकरी के चैमा शाहपुर में भतीजे ने चाचा को मौत के घाट उतार दिया था। पुलिस ने भतीजे शिव को गिरफ्तार कर लिया है। इसके अलावा दो अन्य लोगों को भी गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार लोगों को जेल भेज दिया है, जिनके पास से तमंचा भी बरामद कर लिया गया। जिस तरीके से इस वारदात को अंजाम दिया, उससे आपसी रंजिश और बढ़ गई। क्षेत्र में तनावपूर्ण हालात हैं, जिसे देखते हुए पुलिस फोर्स तैनात किया गया है। पुलिस का कहना है आगे की जांच पड़ताल की जा रही है और भी जो भी सामने आएगा उसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। अपने साथी अखिलेश दुबे और दिनेश गर्ग के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.